Rajasthan junior instructor result. इस वीडियो में बात करेंगे राजस्थान में जो junior instructor के लिए रिटन टेस्ट हुआ था उसका फाइनल रिजल्ट आ चुका है और कितने कैंडिडेट को बुलाया गया है, क्या कट ऑफ रही है और किस तरह से कट ऑफ को कैलकुलेट किया गया है। क्या लाडो हमारी नमस्ते, नमस्कार, मैं हूं पास और आप देख रहे हैं KaraMazu. तो आप यहां पर बोर्ड की वेबसाइट पर अपना रिजल्ट देख पाएंगे। जैसे कि मैंने दिया था COPA का, तो ये डेढ़ गुना कैंडिडेट को बुलाया गया है और General की जो कट ऑफ रही है वो है 51.9959। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो परेशान करने की चीज़ है, जो लोगों को समझ नहीं आ रही, वो है ये कैलकुलेशन, कि ये कैलकुलेशन कैसे की गई है, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। और इसी साथ जो आपके डेढ़ सौ नंबर थे उनको सत्तर के स्केल पर किया गया है और उसके बाद सी I T S के थर्टी परसेंट नंबर जोड़े गए हैं। जहाँ तक मैंने पता किया है COPA ट्रेड में सी I T S नहीं होता। अगर किसी भाई को सी I T S के बारे में और जानकारी है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि बाकी लोगों को भी उसका पता चल जाए। अब बात आती है कि ये नंबर कैसे कैलकुलेट किए गए हैं। अगर हम डेढ़ सौ को सत्तर के स्केल पे करें तो मैं आपको एक बता देता हूँ कैसे काम करेगा। मान लीजिए ये डेढ़ सौ नंबर हैं, ये सत्तर के स्केल पे किए गए हैं, तो यहाँ पर फॉर्मूला आपका काम करेगा one fifty into seventy divide by hundred. तो देखिए आपके नंबर आ जाएंगे एक सौ पाँच। अगर आपके डेढ़ सौ सवाल सही थे तो आपके बनते हैं एक सौ पाँच। अब ये बाकी फॉर्मूला क्या है, ये कैसे काम करता है, तो ये लिखा है maximum marks total number of questions. तो हमारे जो मैक्सिमम मार्क्स थे वो थे डेढ़ सौ और जो हमारे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन थे वो थे डेढ़ सौ। उसके बाद इनटू में है total number of question of a particular section subject, number of valid question of a particular section subject. तो मेरा ये वाला कोड था पेपर का, यहाँ पर एक से पचास में तीन डिलीट है और इक्कीस से डेढ़ सौ में दो डिलीट है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ आगे कैसे काम करेगा। तो जैसे कि मान लेते हैं इस सेक्शन में थे पचास और यहाँ पे वैलिड थे फोर्टी सेवन। तो ये आपका फॉर्मूला काम करेगा is equal to one fifty divide by one fifty into fifty divide by forty seven. आप करेंगे एंटर, तो ये आपकी वैल्यू आ चुकी है वन पॉइंट जीरो सिक्स। तो ये मान लेते हैं हमारे जो जीके के पोर्शन है उसकी वैल्यू है। इसका मतलब है कि आपका जो सवाल पहले एक नंबर का था अब वो हो चुका है वन पॉइंट जीरो सिक्स का, क्योंकि तीन सवाल आपके डिलीट हो चुके हैं। इसी तरह से हम बाकी का निकाल लेते हैं। वहाँ पर भी आपका रहेगा डेढ़ सौ, उसके बाद आप डिवाइड करेंगे डेढ़ सौ से, वहाँ पर सवाल थे सौ और सही सवाल थे नाइन्टी एट।
तो आप फार्मूला लगाएंगे, डेढ़ सौ को डेढ़ सौ से डिवाइड करेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड डिवाइड बाई नाइन्टी एट, तो यह आया आपका वन पॉइंट जीरो टू। यहाँ पर जो एक नंबर का सवाल था अब उसकी वैल्यू बढ़ के हो चुकी है वन पॉइंट जीरो टू। तो अगर बात करें कि मेरे कितने सवाल सही थे, तो पहले पोर्शन में मेरे थे उन्नीस सवाल सही, दूसरे में थे फिफ्टी नाइन। अब हम इनको आगे मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरे नंबर पता चल जाएंगे कितने नंबर थे। तो यहाँ से आए मेरे बीस नंबर और यहाँ से आए सिक्सटी। अब दोनों को जोड़ देते हैं तो देखिए मेरे बनते हैं अस्सी नंबर। अब इनको सत्तर के स्केल के ऊपर डिवाइड कर लेते हैं, तो इज इक्वल टू ये नंबर हो जाएंगे। इनको सत्तर मल्टीप्लाई करेंगे और सौ से डिवाइड करेंगे तो देखिए जी मेरे नंबर होते हैं fifty six point two nine और यहाँ पर जो इसकी कट ऑफ गई है, कट ऑफ है fifty one point nine nine. लेकिन फिर भी मेरा नंबर इस लिस्ट में नहीं है। मुझे नहीं पता कि इसका यही फार्मूला है, कोई अलग फार्मूला है या किस वजह से मेरा नंबर नहीं है। मैंने बोर्ड में कम से कम पचास बारी फ़ोन किए होंगे, बोर्ड ने ना मेरा फ़ोन उठाया, ईमेल किए, ना कोई ईमेल का जवाब आया और ना ही कोई ट्वीट का जवाब आया। मैं हरियाणा का रहने वाला हूँ, इसलिए पॉसिबल नहीं है कि मैं जयपुर जाके इस बात का पता लगा पाऊँ कि ये नंबर किस तरह से कैलकुलेट किए गए हैं। अगर किसी भाई ने COPA का पेपर दिया था या junior instructor में बाकी किसी ट्रेड का पेपर दिया था और उसके अगर इतने सवाल सही हैं और उनका नंबर आ चुका है तो एक बार वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको फार्मूला पता है कि कैसे कैलकुलेट किए गए हैं वो भी आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर किसी ने R S M S S B board में पता किया है कि इसका क्या फार्मूला है वो भी आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।